जय श्री कृष्ण दोस्तों, आज मैं आपके साथ में रे, रेसिपी जो शेयर कर रही हूँ वो है बाटी की, यानी कि जो फ्राइड बाटी होती है। तो चलो देखो फ्राइड बाटी कैसे बनती है। ऐसा नहीं है कि नॉर्मल सत्तू भरा उसमें और उसको फ्राई कर लिया, बन गई सत्तू या की बाटी फ्राई वाली, ऐसे नहीं है। बहुत इसका तरीका थोड़ा अलग है और इतनी क्रिस्प, इतनी क्रंची और बहुत मज़े की बनती है। ज़रूर बना के ट्राई कीजिए। आप नॉर्मल वाली जो बाटी है ना, जो भून के बनाते हैं, भूल जाओगे। गेहूं के आटे से ही बनेगी। तो दो कटोरी के लगभग आटा ले लिया है, एक चम्मच घी डाल दिया है इसमें। घी ज़रूर डालना, तेल मत डालना, क्योंकि एक ही चम्मच डालना है। और पानी डाल करके इसका अब हम एक टाइट सा डो लगाएंगे, हार्ड डो लगाएंगे, जैसे हम नॉर्मल बाटी के लिए लगाते हैं, कुछ इस तरीके का। मैंने इसमें अजवाइन नहीं डाला है, आपको पसंद है तो आप इसमें अजवाइन आटे में भी डाल सकते हो, आधा चम्मच के लगभग। और अब ये जो आटा है इसे देखो काफ़ी हार्ड लगाया है, इसमें बहुत ज़्यादा हम मेहनत नहीं करेंगे, अभी इसे कवर करके रख देंगे, ये अपने आप ही सेट हो जाएगा। अब यहाँ ले लिया है मैंने सत्तू, मार्केट में आसानी से मिल जाता है रेडीमेड सत्तू। इस पर डाल दिया है कलौंजी एक चौथाई चम्मच। अब डालूंगी अजवाइन को हाथों से रगड़ करके एक चौथाई, साथ ही साथ इसी में डालेंगे नमक एक चौथाई चम्मच, या फिर अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लो आप। और अब इसमें जाएगा लहसुन बारीक कटा हुआ और अदरक बारीक कटा हुआ, हरी मिर्च बारीक कटी हुई। अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, ये तीन चीज़ों को एकदम बारीक काटना है। प्याज भी बारीक कटा हुआ जाएगा, लेकिन ऑप्शनल है, प्याज को आप पीस करके भी डाल सकते हो, बहुत ही अच्छा बनता है उससे भी। हरा धनिया बारीक कटा हुआ डालेंगे और लगभग आधा नींबू डालेंगे। नींबू नहीं है तो आधा चम्मच आमचूर का पाउडर डाल दीजिए आप। अब हमें इसमें अचार का मसाला चाहिए, तो मिर्च का अचार का मसाला सबसे अच्छा रहता है, अगर नहीं है तो आम के अचार का मसाला ले सकते हो। और इसी अचार से एक दो चम्मच तेल भी मैं डालूंगी। अगर अचार का अचार में तेल नहीं है तो नॉर्मल कच्चा सरसों का तेल यूज़ कर लीजिए, एक डेढ़ चम्मच के लगभग। अच्छे से इनको मिला दीजिए। अब देखो मैं कभी भी जब स्टफिंग बनाती हूँ, चाहे फ्राइड बाटी बनाऊँ चाहे नॉर्मल बाटी बनाऊँ, ये सत्तू को ऐसा भुरभुरा नहीं रखती हूँ। मैंने ज़्यादातर लोगों के यहाँ जब भी मैंने खाया तो वो लोग इसको भुरभुरा रखते हैं, और जब बाटी खाती हूँ ना, जब तोड़ती हूँ तो सारा सत्तू फैल जाता है, सत्तू का टेस्ट ही नहीं आता। तो मैं इसमें पानी डाल करके इसे थोड़ा सा क्रम्बल कर देती हूँ, जिससे भरने में भी आसानी होती है और बाद में खाने में भी आसानी होती है। अब यहाँ पर देखो जो आटा है ना, वो भी खूब अच्छे से चिकना हो चुका है, तो थोड़ा सा सूखा आटा हम लगाएंगे और इसकी लोइयाँ तोड़ लेंगे। अच्छा, इसे बनाने के बहुत सारे तरीके होते हैं, यानी कि इसके शेप अलग-अलग होते हैं। आप चाहो तो एकदम गोल गोल भी बना सकते हो, जैसे राउंड बाटी होती है। आप चाहो तो बेल करके इसे कचौड़ियों की तरह भी बना सकते हो, टेस्ट आपको वही मिलेगा। या फिर आप चाहो तो एकदम छोटी-छोटी सी लोई तोड़ करके और बिल्कुल बिना बेले ही इन्हें बिल्कुल फ्लैट कर दो हाथों से, जैसे छोटी-छोटी कचौड़ी बनती है ना, बिल्कुल छोटी सी एकदम टाइनी सी, वैसे भी आप बना सकते हो। तो बहुत तरीके होते हैं। तो इस तरीके से देखो मैंने तो मोटी-मोटी थोड़ी लोई तोड़ी हुई है। अब आगे बताऊंगी कि मैंने ऐसा क्यों किया। तो अब यहाँ इस देखो सत्तू जितना आप भरना चाहते हो उतना भर लो, ऐसी कोई मनाही नहीं है इसमें कम या ज़्यादा की। और कुछ इस तरीके जैसे मैंने वीडियो में दिखाया, बहुत आसान तरीका है और आसानी से ये हो जाता है। और इसे अच्छे से लॉक कर दो, सूखे आटे की मदद से इसे हल्का मोटा बेल लो, बहुत ज़्यादा पतला मत करो और बहुत ज़्यादा मोटा भी मत रखो। तो जितना शेप आप जितना बड़ा छोटा बेलना चाहते हो उतना बड़ा कर सकते हो। यहाँ पर एक डेढ़ लीटर के लगभग एक भगोने में मैंने पानी रख दिया था। आप कोई बड़ा बर्तन लेना, मेरे पास इससे बड़ा कोई बर्तन था नहीं। अब इसमें एक बार में मैं लगभग चार डालूँगी, इससे ज़्यादा नहीं डालूँगी। अगर आप कढ़ाई ले रहे हो, कढ़ाई ली है तो कढ़ाई में आप आठ दस आराम से एक बार में डाल सकते हो। हाँ, छोटी-छोटी अगर आपने बनाई है, गोल शेप में बनाई है, फिर आप आराम से डाल सकते हो। अब गैस की फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे और इन्हें इसमें हम लगभग तीन से चार मिनट के लिए उबालेंगे। अच्छा, बीच में आप देखोगे कि ये इसी पानी में फूलना भी स्टार्ट हो जाएंगी, तो आपको ध्यान रखना है कि जब आप इसे बेलोगे तो ये कहीं से फटनी नहीं चाहिए, इसलिए आटा आप थोड़ा ज़्यादा ही लेना, सत्तू हल्का कम भरना। अगर ये फट जाएंगी तो फिर इनका जो भी सत्तू है, अंदर का जो भी माल मसाला है वो सारा इसी में निकल जाएगा पानी में। तो अब देखो ना, ये कुछ कुछ तो ऐसे फूल रहे हैं क्योंकि इन्हें अच्छे से इसमें जगह नहीं मिल पा रही है। बड़ा बर्तन होता तो ये सब अलग-अलग एकदम अच्छे से बॉयल होते। अब ये जब तीन चार मिनट में जो आटा है ना वो अब पक चुका है पूरी तरीके से, तो हम एक प्लेट में इस तरीके से इन्हें निकाल लेंगे किसी जालीदार चम्मच की सहायता से। और बाकी के जो बची हुई हैं ना उनको भी हम इसमें डाल देंगे इसी पानी में और बॉयल होने देंगे तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में। तब तक हम क्या करेंगे, हमारी जो, जो हमने पहले अभी करके रखी है ना, जो निकाली हुई हैं, उन्हें आप किसी जालीदार में रखना, इस तरीके की जाली में, जिससे कि ये सूख जाए। मैंने तो इन्हें पंखे के नीचे रख दिया था पाँच मिनट के लिए, तो इनका पानी सूख गया है। अब इनका जब पानी सूख जाए तब आप गर्मा-गर्म तेल में डाल दो और आधा मिनट के लिए इसे पलटना मत। इसमें थोड़ी सी, इसको ऊपर से अच्छे से पकने दो, इसके बाद में इसे पलटना, हल्का हल्का सा दबाना, बिल्कुल फूली फूली और बहुत ही कुरकुरी बनती हैं। अगर डीप फ्राई करके नहीं खाना चाहते हो तो तवे में जैसे पराठा लगा के सेकते हैं ना, तेल लगा के पराठा, बिल्कुल वैसे भी आप सेक सकते हो। तो देखो अगर कहीं से फट जाएगी तो ये फूलने में थोड़ी सी दिक्कत होगी, लेकिन टेस्ट में कोई कमी नहीं आएगी। और इसे हम आलू और बैंगन के भुने हुए जो चोखा बनता है उसके साथ में सर्व करेंगे। ये देखिए मैंने चोखा बना के रखा है, तो आप जाके मेरे चैनल पे देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको चोखा बनाने का लिंक मिल जाएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर कर दीजिएगा।